अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा मज़मून है मेरे वालिद। आज हम अपने वालिद पर दस जुमले लिखेंगे। यहाँ पे जो है आप अपने वालिद के हिसाब से रद्दो-बदल चेंजेस कर सकते हो कुछ जुमलों में, ठीक है। अब जैसे मेरे वालिद का नाम आरिफ है, यहाँ पे आपके वालिद का जो भी नाम होगा आपने वो लिखना है। उनकी उम्र चालीस साल है, आपके वालिद की उम्र जो भी होगी आपने वो लिखनी है। मेरे वालिद एक तालीम याफ्ता शख्स है। अगर आपके वालिद कम पढ़े लिखे हैं तो कोई शर्म की बात नहीं, आपने उनकी जितनी भी पढ़ाई होगी वो लिखनी है। वो एक कंपनी में अकाउंटेंट है। जिनके अब्बा ड्राइवर हैं वो ड्राइवर लिखे, जिनके प्लम्बर हैं प्लम्बर लिखे, जिनके मुअज़्ज़िन हैं मुअज़्ज़िन लिखे, जिनके teacher हैं वो teacher लिखे। जो भी आपके वालिद का पेशा है आपने यहाँ वो लिखना है। वो मेरी वालिदा की बहुत इज्जत करते हैं, है ना। हर वालिद अपनी बीवी की इज्जत करते ही हैं और करना भी चाहिए। वो हम बहन भाइयों से बहुत मोहब्बत करते हैं। हर वालिद को अपने बच्चे से मोहब्बत होती ही है, चाहे वो कुछ मामलों में सख्त हो मगर मोहब्बत में कमी नहीं होती। तो ये चीज़ हमेशा याद रखें कि अगर आपकी वालिदा आपको डांट रही है तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करती, और अगर आपके वालिद भी कभी सख्त हैं तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करते। हर Waldain अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं। वो एक ज़िम्मेदार और मेहनती इंसान है। मेरे वालिद नमाज के पाबंद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये भी लिख सकते हो इसके आगे कि वो हमें भी नमाज़ पढ़ने की तलकीन करते हैं, हमें भी सख्ती से नमाज़ पढ़वाते हैं। वो हर इतवार हमें घुमाने ले जाते हैं। अगर घुमाने नहीं ले जाते तो आप ये लिख सकते हो कि छुट्टी के रोज़ वो हमारे साथ अपना वक्त गुजारना पसंद करते हैं। वो अक्सर हमें अच्छी अच्छी बातें सुनाते और सिखाते हैं, है ना। हमारे पहले सुपर हीरो तो हमारे वालिद ही होते हैं। हर बच्चा अपने वालिद से ही इंस्पायर होता है और कुछ ना कुछ उनसे सीखता है। अल्लाह ताला हम सबके वालिद को सलामत रखे, आमीन। मैं अपने वालिद से बेपनाह मोहब्बत और उनकी इज़्ज़त करता हूँ और अगर लड़की है तो करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मज़मून समझ में आया होगा और ये मज़मून से आपको ज़रूर मदद मिलेगी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।